जय शनिदेव। आप सभी जरूर कमेंट में भी लिखिए जय शनिदेव। शनिदेव को क्रूर ग्रह माना जाता है और लोग सबसे ज़्यादा शनिदेव के कोप से भयभीत रहते हैं, जबकि सत्य ये है कि शनिदेव केवल न्यायाधीश का कार्य करते हैं और मानव को उसके कर्मों के अनुसार दंड देते हैं। शनिदेव व्यक्ति को उसके कार्यों के अनुसार दंड अवश्य देते हैं, यानी कि आप अच्छा कार्य करेंगे तो उसका फल भी मिलेगा, लेकिन जाने या अनजाने ऐसा होता है कि हमसे अनजाने ये भूल हुई है तो उसकी सज़ा नहीं मिलेगी। नहीं, शनिदेव ऐसा नहीं करते। वो अगर आपसे भूल हो गई, चाहे वो जानबूझ करके हुई हो या अनजाने में हुई हो, तो उसकी सज़ा जरूर मिलती है। यानी कि ज्ञात अज्ञात कर्म दोषों को अगर आप स्वीकार करके क्षमा याचना करते हैं और कुछ सरल उपाय करते हैं जिससे कि शनिदेव प्रसन्न होते हैं, तो ये भी सत्य है कि शनिदेव शीघ्र ही उस जातक पर प्रसन्न होकर के उसकी मनोकामना को पूर्ण करते हैं और व्यक्ति को घोर यातनाओं और कष्टों से नहीं गुजरना पड़ता है। उपाय किए बिना शनि की दशा साढ़े साती या ढैया का एक एक पल एक एक वर्ष के समान हो जाता है। इंसान को घोर यातनाओं का सामना भी करना पड़ सकता है और देखते देखते राजा रंक बन जाता है। उदाहरण भी हैं हरिश्चंद्र से लेकर के हनुमान जी तक, सभी को सहना पड़ा है शनि का प्रकोप कभी न कभी। नमस्कार, आप देख रहे हैं जीवन जीने की कला। सुलभ और आ, सरल उपाय हम आपको बताएंगे जिससे कि आप शनिदेव को प्रसन्न कर लेंगे और प्रसन्न कर लेंगे तो निश्चित ही अपनी सभी मनोकामनाओं को आप पूर्ण कर सकते हैं और अपने जीवन में खुशियां दोबारा भर सकते हैं। तो आइए जानते हैं कि क्या विधि है, कौन सी विधि है जिसके जरिए हम शनिदेव को प्रसन्न कर सकते हैं। तो हम आपको एक ऐसी विधि बताने जा रहे हैं जो कि आजमाई हुई है और बहुत ही कारगर साबित हुई है। इस विधि को अनेकों लोग करते हैं जिनको हम जानते हैं और उनको इसका लाभ मिलता है इस विधि को अपनाने से। ये बहुत ही सरल विधि है और सबसे साधारण के साथ सबसे इफेक्टिव विधि है। तो आप सभी एक बार ज़रूर करके देखें इस विधि को और अपने जीवन की समस्याओं और परेशानियों को दूर भगाएं। अगर आप में से कोई शनिदेव की पूजा करते हैं तो कमेंट करके ज़रूर लिखिए जय शनिदेव और बताइए कि शनिदेव की पूजा से आपको कितना लाभ हुआ है। एक बात हमेशा ध्यान रखें कि जब भी कोई पूजा पाठ या कर्म या विधि अपनाते हैं तो उसमें पूर्ण समर्पण, आस्था, भक्ति और विश्वास की भावना जरूर होनी चाहिए, तभी आपको इसका पूर्ण फल प्राप्त होता है। अगर आपको इस विधि को अपनाने के बाद लाभ हुआ है तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, या आपको विधि पता है तो ज़रूर बताइए ताकि अन्य दर्शक भी इसका लाभ उठा सकें। और इस विधि को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए, क्योंकि ऐसी नई वीडियो हम लेकर के आते हैं। तो आइए जानते हैं इस विधि के बारे में।
सबसे पहले आपको क्या करना है, कुछ सामग्री आपको लेकर के आना है। जी हाँ, जैसे कि उड़द, इसके अलावा काली तिल, लोहे की कील, काला कपड़ा सवा मीटर हो या फिर काले कपड़े का कोई टुकड़ा हो, तांबे का लोटा, सरसों का तेल, गुड़, धूप, दीपक। दीपक ध्यान रखिएगा लोहे का पात्र हो तो सबसे अच्छा होता है, नहीं तो आप मिट्टी के दीपक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और शनि देव को बहुत पसंद हैं नीले पुष्प, तो जो भी फूल ले आइएगा कोशिश कीजिएगा कि नीले कलर का हो, नीला रंग शनिदेव को प्रसन्न है। आपको शनिवार के दिन ब्रह्म मुहूर्त में उठना है, जो कि मॉर्निंग में चार बज कर के चौबीस मिनट से पाँच बज के ग्यारह मिनट तक होता है। आपको इसी बीच में उठना है। इस बीच में उठने से साइंस भी कहता है सबसे पहले तो सबसे ज़्यादा सफल लोग इसी बीच में उठते हैं, यानी कि सुबह जल्दी उठते हैं। तो आपको सुबह के चार बज कर के चौबीस मिनट से लेकर के पाँच बज कर के ग्यारह मिनट इसके बीच में ज़रूर जग जाना है। इसके बाद जगने के बाद अपने नित्य क्रिया से निवृत्त हो जाइए। सुबह स्नान ध्यान बिल्कुल कर लीजिए और साफ सुथरे, आप बिल्कुल साफ सुथरे कपड़े पहनिए, नहीं तो नए कपड़े हों तो नए कपड़े पहन लीजिए। और वस्त्र काले रंग का हो या फिर नीले रंग का हो तो ज़्यादा बेहतर होता है, क्योंकि यह शनिदेव को बहुत प्रिय है। इसके बाद आप अपने घर के पास वाले ऐसे मंदिर में जाएं जहां पर पीपल का पेड़ हो और शनिदेव की शिला हो। ध्यान रखिए, पीपल का वृक्ष जितना ज़्यादा पुराना होगा उसका उतना ही फल प्रभावशाली होता है। मंदिर में पहुंचकर तांबे के लोटे में जल भरिए, उसमें थोड़ा सा काला तिल और थोड़ा सा उड़द डाल करके ओम शं शनिश्चराय नमः इस मंत्र का जाप करते हुए जल को पीपल के वृक्ष के नीचे अर्पित कर दीजिए। ध्यान रखिए, जल अर्पित करते समय आपका मुख पश्चिम दिशा की तरफ होना चाहिए। फिर दीपक में थोड़ा सा तिल, थोड़ा सा काला उड़द और लोहे की दो तीन कील को डाल करके, सरसों का तेल डाल करके दीपक को पीपल के पास प्रज्वलित कर दीजिए और साथ में धूप भी जरूर जलाइए। शनिदेव की शिला के पास जाकर काला तिल, काला उड़द, लोहे का किल जो है वो, नीले पुष्प, यानी कि जो भी सामग्रियां आपने ली थी, धूप आप जरूर वहां पर जला दीजिए और चढ़ा दीजिए। शनिदेव की शिला के पास ये सभी सामग्रियां आपको चढ़ानी है, यानी कि गुड़ भी आपको अर्पित कर देना है। इसके बाद सरसों के तेल को किसी लोहे के पात्र में रख करके शनिदेव की शिला पर अर्पित कर दीजिए। वहां पर पास में जल रहे दीपक में भी सरसों के तेल को आपको डाल देना होता है। पीपल के वृक्ष के बाद उसके बाद बैठ करके शनि चालीसा shani स्त्रोत का पाठ कीजिए और shani के मंत्र ओम शं शनिश्चराय नमः इस मंत्र का जाप जरूर करें। अगर स्त्रोत नहीं आता है आपको shani स्त्रोत या shani चालीसा, तो वो हमने इस चैनल पर आपके लिए बोला हुआ है, जरूर आप उसको चला लीजिए और आंख बंद करके ध्यान चित्त होकर के, मग्न होकर के और उसमें लीन होकर के श्रवण कीजिए। इससे भी जीवन की परेशानियां दूर होती हैं और बराबर फल मिलता है। और पीपल के वृक्ष की कम से कम सात या ग्यारह बार परिक्रमा जरूर करें, इससे आपके पितृ दोष का निवारण होता है। अभी पितृपक्ष भी चल रहा है तो अभी तो और ज़्यादा ये पावरफुल तरीके से कार्य करता है। अगर आपकी कुंडली में या राशि में सर्प दोष है तो वो भी इससे दूर हो जाता है। आप इस विधि को आजमा करके देखिए, अपना करके देखिए, निश्चित ही आपको इसका लाभ होगा। और इस विधि को प्रत्येक शनिवार कम से कम इक्कीस बार या फिर अपनी इच्छा के अनुसार जरूर कीजिए। भगवान शनिदेव की कृपा आप सभी पर बनी रहे और आप सभी जीवन में तरक्की करते रहें, ऐसी कामना है हमारी। जी हाँ, अगर शनिदेव की पूजा की जाए तो बहुत ही लाभकारी होता है। अगले वीडियो में हम आपको बताएंगे कि शनिवार के दिन क्या खरीदना चाहिए और क्या नहीं खरीदना चाहिए, क्योंकि विशेष नियम हैं और शनिवार के ही नहीं बल्कि हर वार के नियम को समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कुछ जाता नहीं है, हर रोज़ हम लोग काम करते ही हैं। लेकिन अब जैसा कि कहा जाता है शनिवार के दिन आपको हिंट में बता देते हैं लोहा नहीं खरीदना चाहिए, तो आपको एक दिन यानी कि शनिवार छोड़ देने में क्या जाता है। कुछ ऐसे नियम हैं जिनका पालन शनिवार को करना चाहिए, कुछ ऐसे नियम हैं जिनका पालन रविवार को, यानी कि अलग-अलग वारों के लिए अलग-अलग विधि है। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है। छोटी-छोटी बातें हैं बट बहुत इफेक्टिव होती हैं हमारे जीवन में अगर हम इनका पालन करते हैं तो। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो बेहद पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो ऐसी ही नई वीडियो के लिए चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि नई वीडियो आपको सबसे पहले मिले। साथ ही साथ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ, दोस्तों के साथ, सभी के साथ, ताकि सभी को ये वीडियो मिल सके। आ, आप कौन से टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं ज़रूर कमेंट करके हमें बताइए और कमेंट में ज़रूर लिखिए जय शनिदेव। मिलते हैं आप सभी से नई वीडियो में, तब तक आप सभी खुश रहें, स्वस्थ रहें, प्रेम से बोलें जय शनिदेव।